तो आज फिर से वापस हम सलून एंड hair education से रिलेटेड एक और वीडियो के साथ, जहां पे हम सीखेंगे कलर को न्यूट्रलाइज करने की एक और एडवांस टेक्निक। ये कलर न्यूट्रलाइज करने के लिए आपको कलर ट्यूब का इस्तेमाल करना होता है। जी हाँ, कुछ कलर कंपनियां ऐसी कलर ट्यूब बनाती है जिसे अगर आप दूसरे कलर में मिक्स करें करो तो आपका जो रिजल्ट है वो एकदम अप्रोप्रिएट आता है और लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है। बेसिकली ये कर क्या रही है कि जिस भी लेवल पे आप कलर कर रहे हो ये उसके undertone को न्यूट्रलाइज करती है। स्टिक से लाती है कलर कटर के नाम से, लोरियल से लाती है color mix के नाम से। तीन वेरिएंट आते हैं इसमें, ब्लू, वॉयलेट एंड ग्रीन। ये तीनों ही undertone को न्यूट्रलाइज करते हैं, मतलब उसे कट करते हैं। तो इसे करने के लिए आपको base shade और undertone दोनों को समझना होगा, साथ ही साथ इसके रिफ्लेक्शन को समझना होगा और मिक्सिंग रेशियो को भी समझना होगा। तो काफ़ी डिटेल में होने वाली है आज की वीडियो, तो आप वीडियो के साथ बने रहना। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही सलून एजुकेशन रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। अब शुरू करते हैं आज की video. I am Mituniyal and welcome to hair dresser zone. तो जैसा मैंने आपको बताया, ये तीनों वेरिएंट यूज़ करने के लिए आपको base shade और undertone दोनों को समझना होगा। जो हमारे base shade है ये डार्क से लाइट की तरफ जाते हैं, मतलब एक नंबर से दस नंबर तक जाते हैं। जहाँ पे आपको एक नंबर पे देखने को मिलेगा ब्लैक, दो पे डार्केस्ट ब्राउन, तीन पे डार्क ब्राउन, चार पे मीडियम ब्राउन और पाँच पे लाइट ब्राउन। छः नंबर पे इसके डार्क ब्लॉन्ड, सात पे मीडियम ब्लॉन्ड, आठ पे लाइट ब्लॉन्ड और नौ पे वेरी लाइट ब्लॉन्ड, दस पे लाइटेस्ट ब्लॉन्ड। डार्क से लाइट की तरफ ये जा रहे हैं। और जिसका undertone है वो एक से लेकर चार तक जिसकी इंटेंसिटी है वो है रेड कलर। फिर पाँच नंबर पे रेड ऑरेंज, छः पे ऑरेंज, सात पे येलो ऑरेंज, आठ पे येलो, नौ पे पेल येलो और दस पे पेलेस्ट। तो इसके जो undertone का कलर है वो भी चेंज हो रहा है और जो कलर चेंज हो रहा है वो रेड, येलो और ऑरेंज का है। तो येलो को जो न्यूट्रलाइज करेगा वो है वॉयलेट, ऑरेंज को जो न्यूट्रलाइज करेगा वो है ब्लू और रेड को न्यूट्रलाइज करेगा ग्रीन। तो ये तीनों वेरिएंट हम यूज़ करेंगे इन्हीं undertone को न्यूट्रलाइज करने के लिए। अब जान लेते हैं ये तीनों वेरिएंट यूज़ करने का तरीका और मिक्सिंग रेशियो क्या रहेगा। तो देखो, अगर आप एक से लेके तीन नंबर तक का कोई बेस कर रहे हो, बेस के साथ रिफ्लेक्शन आप यूज़ कर रहे हो, तो इन तीनों वेरिएंट में से कोई सा भी वेरिएंट आपको यूज़ नहीं करना। पर अगर आप चार नंबर वाला कोई कलर यूज़ कर रहे हो, कोई बेस दे रहे हो रिफ्लेक्शन के साथ जहाँ पे रेड की इंटेंसिटी नहीं है, एग्जाम्पल के लिए 4.3, 4.4, 4.20, 4.26 ऐसे कलर आप यूज़ कर रहे हो तो आप इसका ग्रीन वाला वेरिएंट सेलेक्ट कर सकते हो। जैसा मैंने आपको बताया एक से लेकर चार नंबर तक जो undertone होता है वो रेड है, तो रेड को न्यूट्रलाइज करने के लिए आप ग्रीन वाला वेरिएंट इस्तेमाल करोगे। मिक्सिंग रेशियो जो रहेगा वो आपकी कलर ट्यूब के अकॉर्डिंग रहेगा। जो आपकी पूरी कलर ट्यूब होती है पचास ग्राम की, उस पर इसका मिक्सिंग रेशियो रहेगा फाइव सेंटीमीटर। जी हाँ, ग्राम में नहीं लेना, इसे सेंटीमीटर में लेना है। करना क्या आपको ऊपर से कलर ट्यूब को प्रेस करना है और एक फाइव सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी है।
और वो कलर आपको लेना है। वैसे जो ये लाइनिंग होती है, जो मेज़रमेंट होता है, ये आपके कलर बाउल में भी होता है, पर सारी कलर बाउल में नहीं होता, तो आप अपने अकॉर्डिंग भी फाइव सेंटीमीटर की एक लाइन लेके कलर को मिक्स कर सकते हो और डेवलपर को इसके अकॉर्डिंग ही थोड़ा इंक्रीज़ भी करना है। अच्छे से मिक्स करोगे, क्लाइंट के हेयर पे अप्लाई करोगे, आपके क्लाइंट को एक अप्रोप्रिएट रिजल्ट मिल पाएगा और जो कि लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा। ऐसे ही पाँच नंबर वाला बेस, अगर आप कोई पाँच नंबर वाला बेस ले रहे हो किसी ऐसे रिफ्लेक्शन के साथ जहाँ पे रेड की इंटेंसिटी नहीं है, तो आपको इसका ग्रीन वाला वेरिएंट ही सेलेक्ट करना है। ग्रीन वाला इसलिए क्योंकि पाँच नंबर पे जो undertone है वो रेड ऑरेंज है, मतलब यहाँ पे रेड की इंटेंसिटी ज़्यादा है, तो आप ग्रीन वाला वेरिएंट लेंगे। मिक्सिंग रेशियो जो रहेगा वो अगेन कलर ट्यूब के अकॉर्डिंग ही रहेगा, पर इस बार आपका मिक्सिंग रेशियो थोड़ा चेंज होगा। पहले आप पाँच सेंटीमीटर ले रहे थे, अब आपको तीन सेंटीमीटर लेना है। जी हाँ, जैसे ही कलर इंक्रीज़ हो रहा है, डार्क से लाइट होता जा रहा है, undertone चेंज होता जा रहा है, तो आपका मिक्सिंग रेशियो भी डिक्रीज़ होता हुआ चला जाएगा। छः और सात नंबर पे जो बेस है उसका जो undertone है वो ऑरेंज में ज़्यादा है, वहाँ पे ऑरेंज की इंटेंसिटी ज़्यादा है, तो यहाँ पे जो आपको वेरिएंट सेलेक्ट करना है वो ब्लू वाला करना है, क्योंकि ब्लू ऑरेंज को न्यूट्रलाइज करता है। एग्जाम्पल के लिए आप वो सारे कलर यूज़ कर सकते हो जहाँ पे कॉपर की इंटेंसिटी नहीं है। 6.1, 7.3, 7.1, 6.35 ऐसे सारे कलर आप यूज़ कर सकते हो। वहाँ पे इस वेरिएंट का इस्तेमाल कर सकते हो जो कि आपका ब्लू वाला है। ब्लू को आप उस वेरिएंट में मिक्स करोगे और जो मिक्सिंग रेशियो रहेगा वो रहेगा आपका दो सेंटीमीटर। छः और सात दोनों नंबर वाले बेस पे। अब आ जाते हैं हम आठ, नौ और दस वाले बेस पे। तो आठ, नौ, दस वाले बेस पे जो आपका undertone है वो है येलो। तो ऐसे undertone पे अब तक आपको पता है कि कौन सा वेरिएंट यूज़ करना है। जी हाँ, वॉयलेट वेरिएंट। इसका जो मिक्सिंग रेशियो रहेगा वो रहेगा आठ वाले बेस पे वन सेंटीमीटर और नौ और दस वाले बेस पे हाफ सेंटीमीटर। मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ कि अगर आप कोई ऐसा कलर कर रहे हो जो 8.31, 8.3, 8.34 है, तो वहाँ पे पूरी कलर ट्यूब लोगे आप। एग्जाम्पल के लिए 8.31 वाली कलर ट्यूब ले रहे हो तो वहाँ पे आपको वॉलेट वेरिएंट लेना है वन सेंटीमीटर, अच्छे से मिक्स करना है, क्लाइंट के हेयर पे अप्लाई करना है। ऐसे ही अगर 9.1, 9.11 ऐसी कोई कलर ट्यूब ले रहे हो तो मिक्सिंग रेशियो रहेगा हाफ सेंटीमीटर। और अगर 10 लेवल तक लिफ्ट कर दिया है क्लाइंट के हेयर को, जब हम 10 लेवल तक या फिर हेयर को लिफ्ट करते हैं प्री लाइटनिंग की हेल्प से, तो हम हेयर के नेचुरल पिगमेंट को निकाल लेते हैं। तो एज अ आर्टिफिशियल पिगमेंट अगर आप 10 वाला ही बेस दे रहे हो या फिर nine double zero, nine L dash double zero ऐसी कोई कलर ट्यूब यूज़ कर रहे हो, तब भी आप हाफ सेंटीमीटर ये वॉलेट वेरिएंट यूज़ कर सकते हो। इससे आपके क्लाइंट को एक डिज़ायर रिजल्ट मिलेगा। तो यही थी हमारी आज की वीडियो जहाँ पे हमने कलर कटर और colormix को समझा है। ना आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। पसंद आई हो वीडियो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीक इसी चैनल पे किसी और सलून एंड hair education से रिलेटेड वीडियो के साथ। बाय।